अब समझ में आ रहा है कि बार बार ही विवियन को टाइम गॉड क्यों बनाया जा रहा है, क्योंकि बिग बॉस भी नहीं चाहते कि यहाँ पर अविनाश, एलिस और ईशा को जो है आ, मतलब वो NOMINATION लिस्ट में आए। लास्ट जो NOMINATION टास्क हुआ था उसमें भी ये तीनों बच गए थे। अब वाले NOMINATION टास्क में जो आज आज हुआ है उसमें भी ये तीनों बिल्कुल सेफली बच चुके हैं कि ये NOMINATION लिस्ट में नहीं आए। तो कहीं ना कहीं ये है बिग बॉस की चाल है ये कि इनको NOMINATION लिस्ट में नहीं लेकर आना। बहुत कुछ आज के एपिसोड में जो हुआ, चाय पर कॉफी पर लेकर मुद्दा हुआ है, बहुत कुछ आज हुआ है। हम आज की वीडियो में इस बारे में चर्चा यहाँ पर करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज का जो है सबसे पहला जो घर में मुद्दा उठता है वो उठता है चाय कॉफी पर, यानी राशन जो होता है उस पर। कल का ही है ये मुद्दा जो आज भी दिखाया गया, खत्म नहीं हुआ। आज के एपिसोड में फाइनली ये खत्म हो गया मुद्दा। तो जो लिस्ट है वो पचास पर आकर रुक जाती है। चाय कॉफी, विवियन की स्पेशल कॉफी और ग्रीन टी जो है राशन लिस्ट में नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर रूल को फॉलो करने के लिए कोई भी एग्री नहीं होता कि हम कोशिश करेंगे कि जो रूल ब्रेक हो रहे हैं वो यहाँ पर ना हो। जिस टाइम पे ये डिसाइड हो जाता है, बिग बॉस जो है वो डिसाइड कर लेते हैं कि अब जो पचास लिस्ट जो बनाई थी सिर्फ वही आएगा राशन। उसके बाद जो है इनके अपने अपने मुद्दे आने शुरू हो जाते हैं कि हम जो है इस चीज पर ध्यान देंगे। हालाँकि अभी तक तो बहुत कुछ है आज के उसके बाद जो राशन आना था, राशन की जो लिस्ट बनी थी उसके बाद से जो एक कंडीशन बिग बॉस ने यहाँ पर रखी थी राशन को लेकर कि जो रूल्स जो है ब्रेक हो रहे हैं उनको थोड़ा कंट्रोल किया जाए। उसके बाद से बहुत कुछ जो है यहाँ पर कंट्रोल देखने को मिला। पहला रूल जो है सबसे पहला ब्रेक हुआ वो हुआ रज, RajatDalal की वजह से, क्योंकि वो सो रहा था और कुकड़ू बच गया। दूसरा रूल ब्रेक DIGVIJAY की वजह से हुआ। तीसरा रूल ब्रेक जो हम कल के एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा वो हुआ। तो यहाँ पर फिलहाल बात कर लेते हैं हम NOMINATION टास्क की। NOMINATION किसने किसको किया, क्या यहाँ पे बिग बॉस ने बायस किया है, क्या किया है, वो हम इस चीज पर चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर कशिश की, कशिश ने बहुत अच्छे से यहाँ पर NOMINATION टास्क में जो नाम रखी है वो रखा है BAGGA और SHRUTIKA का। BAGGA का जो इन उन्होंने यहाँ पर बताया, रीजन जो दिया है कि वो इन्वॉल्व नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि वो खुद भी अपने मुंह से बोल चुके हैं कि मुझे बाहर जाना है, मुझे यहाँ नहीं रहना। और SHRUTIKA के लिए इन्होंने क्लियरली बोल दिया कि ये थोड़ा रोड़ा बन सकती है आने वाले टाइम में, मैं इसलिए इसको नॉमिनेशन नॉमिनेट करना चाहूंगी।
दूसरे नंबर पर जो नॉमिनेट नाम आता है वो आता है शिल्पा मैम का। तो शिल्पा भी यहाँ पर SHRUTIKA और BAGGA को जो है यहाँ पर नॉमिनेट करने के लिए बोलती है। SHRUTIKA का सबको पता है कि वो क्यों बोल रही है, नॉर्मल सी बात है, SHRUTIKA शिल्पा को कर रही है नॉमिनेट, तो यहाँ पर शिल्पा ने जो है SHRUTIKA को नॉमिनेट कर दिया। BAGGA का वही सेम है कि वो इन्वॉल्वमेंट जो है घर में अपनी बहुत कम यहाँ पर दिखा रहे हैं। तीसरे नंबर पर एलिश आती हैं। एलिश जो है यहाँ पर RajatArjun और DIGVIJAY को यहाँ पर नॉमिनेट करती है। RajatArjun का ये है, उसके लिए भी बोलती है कि यहाँ पर इसका RajatArjun का जो है कोई मुद्दा नहीं होता। और जहाँ तक हमें देखने को मिल रहा है सबसे ज्यादा मुद्दे जो है अब तक शो में अब फिलहाल RajatArjun जो है यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं। दूसरे नंबर पर उन्होंने DIGVIJAY का नाम लिया कि DIGVIJAY आए हुए उनको समथिंग वन वीक हो गया, बट इनका भी इन्वॉल्वमेंट मुझे कहीं दिखाई नहीं देता। ऐसा कुछ यहाँ पर एलिस जो है कहती हुई हमें नजर आई। KARAN ने जो दो नाम दिए नॉमिनेट के लिए वो है एलिश और BAGGA। एलिश का समझ में आता है KARAN ने नाम दे दिया, लेकिन BAGGA का नाम दिया वो कुछ समझ में नहीं आता, क्योंकि जैसा कि हम देख रहे हैं दो तीन दिन से BAGGA जो है यहाँ पर कंटिन्यू शायरी करते हुए नजर आ रहे हैं KARAN के ऊपर, उसकी अच्छी खासी उससे बातचीत यहाँ पर चल रही है। अगर KARAN चाहता, कहीं ना कहीं जो आज NOMINATION टास्क हुआ उसमें ऐसा लग रहा था कि KARAN जो है ना वो थोड़ा डरता है, खुलकर सामने नहीं आ रहा, थोड़ा डर है उसके में। वो कह रहा अभी आज, आज ही में उसने बोला था कि मैं क्या मुद्दा बनाऊं, क्या किससे क्या लड़ाई करूं, क्या, क्या करूं मैं यहाँ पर, जो मुझे बोल रहे हो तुम एक कोने में बैठे रहते हो, एक कोने में बैठ के तुम खुसफुस खुसफुस करते रहते हो, मुद्दे नहीं क्रिएट करते, मैं क्या मुद्दा बनाऊं। तो यहाँ पर KARAN जो है आज के टास्क में वो बहुत अच्छा मुद्दा बना सकते थे, बट उन्होंने कोशिश नहीं की। एलिश ठीक है, उन्होंने एलिश का नाम ले दिया क्योंकि दो ही पर्सन का नाम लेना था, वो है तीन, एलिश, ईशा और अविनाश। वो BAGGA की जगह अविनाश को यहाँ पर टारगेट कर सकता था। हालाँकि यहाँ पर विवियन को तो वैसे भी उसको एक्सेप्ट नहीं करना था, उसकी चिट्ठी को एक्सेप्ट नहीं करना था, बट फिर भी अविनाश का नाम यहाँ पर ले सकता था, बट उन्होंने नाम लिया किसका, BAGGA का। तो पहला जो टास्क हुआ उसमें विवियन ने जो है KARAN की चिट्ठी जो है वो एक्सेप्ट नहीं करी, उन्होंने KARAN की चिट्ठी जो है फाड़ दी, ये कहकर कि ये मुझे कोई जेन्युइन रीजन नहीं लगा इसलिए मैं इसको रद्द करता हूं। फिर बारी आती है दूसरे टास्क की, तो यहाँ पर आती है चाहत।
चाहत जो है चुम और एलिस को यहाँ पर नॉमिनेट कर दिया। चुम के लिए बोलती है कि चुम का कोई आ, मतलब चुम किसी मुद्दे में नहीं होती, वो किसी आ, बात में नहीं होती, कहीं भी वो ऐसा कुछ क्रिएट करती हुई नजर नहीं आती, वो हमेशा किचन में ही दिखाई देती है, जो चुम ने बताया। और हमें भी कहीं ना कहीं ये चीज दिख रही है कि जो चुम है वो हमेशा किचन में ही नजर आती है। हो सकता है भाई उनका खाना बनाने का शौक है, उनको बहुत शौक है, जिस हिसाब से घर वाले सारे उनके खाने की तारीफ करते हैं तो उस हिसाब से क्लियर है ये चीज कि उन्हों, उनको खाना बनाने का बहुत शौक है। दूसरा जो नाम दिया उन्होंने एलिस का, एलिस के बारे में वो कहती हुई नजर आई कि इनका इन्वॉल्वमेंट मुझे कहीं भी दिखाई नहीं देता। तो ये उन्होंने दो नाम दिए और क्लियर है, दोनों बिल्कुल सही दिए। अब तक कशिश ने भी बहुत अच्छे जेन्युइन रीजन दिए और यहाँ पर चाहत ने भी जेन्युइन रीजन यहाँ पर क्लियरली दिए हैं। दूसरा, दूसरे नंबर पर आती है ईशा। ईशा जो है सारा और रजत को यहाँ पर नॉमिनेट करती हैं। सारा के लिए वो रीजन बताती हैं कि उन्होंने जो भी अभी हाल फिलहाल में जो भी इशू क्रिएट हुए थे, सारा ने जो उनके बाल खींच लिए थे, उनके ऊपर अनाप शनाप बोला, वो रीजन उन्होंने यहाँ पे सारा के लिए दिया। रजत के लिए भी ऐसा ही है कि आ, ये लगते नहीं है, मैं चाहती हूँ कि इससे पहले ये पहल करे, अब दोनों में से किसी न किसी को तो पहल करनी पड़ेगी, तो मैं पहल करती हूँ, यहाँ पर मैं रजत को नॉमिनेट करना चाहूंगी। दूसरे टास्क में तीसरे नंबर पर आती है रजत की बारी। रजत ने यहाँ पर एलिश और अविनाश को यहाँ पर नॉमिनेट किया। जी हाँ, रजत ने एलिश और अविनाश को यहाँ पर नॉमिनेट किया और एलिश के लिए वही कुछ करती हुई नजर नहीं आती है और सेम यहाँ पर जो है अविनाश के लिए भी कहते हुए नजर आई। और ये हमें क्लियर दिखता है, ये तीनों ही बैठे रहते हैं, एक कंबल में बैठे रहते हैं, एक बिस्तर में बैठे रहते हैं। और हाल फिलहाल तो एलिश की बहुत अच्छी वीडियो जो है, जो अविनाश के साथ वो सोती हुई एक ही कंबल में दिखी, तो वो बहुत ज्यादा यहाँ पर वायरल हो रही है, काफी ज्यादा ट्वीट जो है वो कर रही है इनकी इमेज, तो क्लियरली दिखता है। और एक चीज और शायद आप लोगों ने नोटिस ना की हो, जब भी ईशा और अविनाश आपस में बात कर रहे होते हैं, बहुत अच्छे से जो टॉक टू टॉक उनकी बात हो रही होती है, हंसी मजाक हो रहे होते हैं, वहीं पर एलिश बैठी हुई होती है, लेकिन वो अंदर से पूरी जल रही होती है, मतलब उसको बहुत ज्यादा यहाँ पर जेलसी फील होती है जब ईशा अविनाश से बात करती है। बिल्कुल भी उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देती, वहीं पर बैठी रहती है, लेकिन लगता है वो वहां पर नहीं है, कहीं और है, फुल इग्नोर जिसे कहते हैं। जब अब बारी आती है Bagga जी की। Bagga जी जो है यहाँ पर कशिश और Karan को नॉमिनेट करते हैं। कशिश के लिए वही बताते हैं कि ये अभी तक DIGVIJAY और कशिश जो है अपने मुद्दे से बाहर नहीं आए हैं और यहाँ पर KARAN के लिए जो है BAGGA जी बोलते हुए नजर आते हैं कि ये अभी भी एक कोने में बैठकर बात करते रहते हैं, इनका अभी तक दोबारा इतना कुछ कहने के बाद भी इनका अपना कोई मुद्दा नहीं होता। फिर बारी आती है यहाँ पर DIGVIJAY की। DIGVIJAY जो है यहाँ पर अविनाश और एलिस को नॉमिनेट करते हैं। उनका भी मुझे जायज लगा, जो KARAN का होना चाहिए था ये सेम DIGVIJAY ने यहाँ पर किया, यानी अविनाश और एलिस को यहाँ पर नॉमिनेट किया। सेम रीजन, कोई मुद्दा नहीं, कोई कुछ नहीं। और अविनाश का ये है कि खुद का कोई मुद्दा नहीं होता, दूसरों का में टपक पड़ता है। एलिस जो है वो बिल्कुल शांत सुनसान एक साइड में बैठी रहती है। अगर हम हाल फिलहाल की बात करें, BAGGA से ज्यादा जो है एलिस हमें घर में किसी भी मुद्दे में यहाँ पर दिखाई नहीं देती है, किसी से कोई बातचीत करती हुई दिखाई नहीं देती। अगर दिखती है तो सिर्फ एक जगह, वो है ईशा और अविनाश के बीच में जो बात होती है उसमें जेलसी फील में उनका थोबड़ा हमें यहाँ दिखाई देता है। तो क्लियर है भाई। दूसरे टास्क में जो दूसरा वो उसमें विवियन ने जो है RajatDalal का एक्सेप्ट नहीं किया। RajatDalal का एक्सेप्ट क्यों नहीं किया? क्योंकि RajatDalal ने एलिश और अविनाश को नॉमिनेट किया था तो उनको तो APNE DOSTO KO BCHAYA ही था, इसलिए उन्होंने RajatDalal का एक्सेप्ट नहीं किया। फिर बारी आती है तीसरे टास्क की। तीसरे टास्क में DIGVIJAY ने जो है एलिश और अविनाश को यहाँ पे नॉमिनेट किया। सारा ने BAGGA और अविनाश को, सारा ने जो है BAGGA और अविनाश को यहाँ पर नॉमिनेट किया। नॉर्मल सी बात है, BAGGA को इन्वॉल्वमेंट नहीं दिखाते और अविनाश का मुद्दा बताया कि जो अभी हाल फिलहाल में हुआ था उसको लेकर मैं यहाँ पर अविनाश को नॉमिनेट करना चाहूंगी। फिर बारी आती है ChumKaran की। तो ChumKaran यहाँ पर DIGVIJAY और चाहत को नॉमिनेट करती है। नॉर्मल सी बात है, चाहत को क्यों नॉमिनेट किया? क्योंकि चाहत ने ChumKaran को नॉमिनेट किया इसलिए उसने चाहत को नॉमिनेट किया। और DIGVIJAY का जो उसने बोला वही सेम कि घर के अंदर तो आ गए हैं लेकिन मुझे इनका कोई मुद्दा जो है यहाँ पर नजर नहीं आता। SHRUTIKA, SHRUTIKA ने यहाँ पर कशिश और शिल्पा को नॉमिनेट किया। जैसा कि हम सबको पता है शिल्पा का तो उनका जब से NOMINATION टास्क आया, दूसरे वाला NOMINATION टास्क हुआ था, वहां से लेके अब तक वो कंटिन्यू जो यहाँ पर शिल्पा मैम को नॉमिनेट करते हुए नजर आ रही है। तो आज हमने देखा कि शिल्पा मैम ने भी, अ, SHRUTIKA को नॉमिनेट किया, तो यहाँ पर SHRUTIKA ने शिल्पा मैम को नॉ-, नॉमिनेट किया। रीजन वही है कि ये अपनी बात खुलकर नहीं बोलते हैं और जहां भी जाते हैं वहां पर वो उनको पिंच करती रहती हैं, टोंट जो वहां पर मारती हुई नजर आती है, जो उन्होंने शिल्पा मैम के लिए रीजन दिया। और, और कशिश के लिए रीजन वही जो कशिश ने दिया था कि टक्कर आमने सामने की है, तो जाहिर सी बात है उसने मुझे नॉमिनेट किया तो मैंने उसको नॉमिनेट कर दिया। फिर बारी आती है यहाँ पर अविनाश की। तो अविनाश ने यहाँ पर ChumKaran और KARAN को नॉमिनेट किया।
रीजन बिल्कुल जायज़ है, चुम जो है कुछ काम करती हुई नज़र नहीं आती। हालाँकि काम तो कुछ भी अविनाश भी नहीं कर रहे हैं, उनको चुम में तो कमियाँ दिख गई, चुम कहीं ना कहीं दिखाई तो दे रही है एटलीस्ट, बट उन्हें ईशा और एलिस नहीं दिखाई देती जो सारा दिन उसी के चिपकी रहती है, उनका कोई घर में कोई इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है। और करण का वही, ये हमेशा जिम करते रहते हैं, इनका कोई अपना पॉइंट ऑफ व्यू नहीं होता, ये हमेशा कोने में बैठे रहते हैं, तो ऐसा कुछ उन्होंने यहाँ पर करण के बारे में बोला। तो फाइनली तीसरे टास्क में भी यहाँ पर तीनों जो हैं बच गए। तो यहाँ पर जो है आ, विवियन ने DIGVIJAY का लेटर जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया। तो फाइनली जो हमें पता ही है कि बिग बॉस चाहते हैं कि अभी और आगे तक जाएँ, तो यहाँ पर विवियन ने अविनाश, ईशा और एलिस को बचा लिया। तो नॉमिनेट NOMINATION लिस्ट में कौन रहा? SHRUTIKA, चाहत, चुम, कशिश, DIGVIJAY, Rajat, Karan. तो ये लोग जो है यहाँ पर हमें दिखाई दिए BAGGA. सात लोगों का यहाँ पर NOMINATION हुआ। अगर हम जैसा अगर सारे NOMINATION उसके उससे देखते हैं कि किसको कितने ज़्यादा मिले, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगी एलिश की। एलिश को टोटल चार लोगों ने नॉमिनेट किया, यानी सबसे ज़्यादा NOMINATION में अगर नाम आया तो वो है एलिश का। अगर उस एक फेयर उसमें देखा जाए तो यहाँ पर जो है एलिश सबसे पहले NOMINATION लिस्ट में आती है। दूसरे नंबर पर आता है अविनाश। अविनाश को तीन लोगों ने नॉमिनेट किया, हालाँकि BAGGA को भी तीन लोगों ने नॉमिनेट किया, बट फ़र्स्ट नंबर पर एलिस ही आती है। तो कहीं ना कहीं क्लियर है ये चीज कि बिग बॉस जो है इन तीनों को बचाना चाहते हैं, इसलिए जज जो है, जज ही कहेंगे हम तो उसको, यहाँ पर विवियन को बना दिया गया जिन्होंने अपने दोस्त को बचा लिया। नॉर्मल सी बात है, यहाँ पे कोई हम बायस्ड ये टास्क का रिज़ल्ट नहीं बोलेंगे, क्योंकि जब SHRUTIKA को पहली बार NOMINATION के लिए जब चुना गया था कि आप लोगों के हिसाब से घर में सबसे प्यारा, सबसे हंसमुख, सबसे अच्छा कौन है, तो यहाँ पे SHRUTIKA का नाम आया था, जिसमें SHRUTIKA को बोला गया था कि यहाँ पे आपको कुछ नंबर दिए जाते हैं, इस नंबर के हिसाब से आप दे सकते हो किसको कितने नंबर आपने यहाँ पर देने हैं, उतने लोगों को वो वहाँ पर नॉमिनेट कर सकता है। उसने उस ग्रुप में से तीन लोगों को चांस नहीं दिया था, ईशा, एलिश और विवियन, ईशा, अविनाश और विवियन, इन तीनों को यहाँ पर वहाँ पर जो है उन्होंने चांस नहीं दिया था। एक आरफीन थे, चार को वहाँ पे बिल्कुल भी चांस नहीं मिला था नॉमिनेट करने के लिए। तो ज़ाहिर से हालाँकि उनको इतना उस टाइम पे इतनी समझ नहीं थी, स्टार्टिंग ही थी वो, तो इतना नहीं पता था क्या ग्रुप होता क्या नहीं। उसने अपने जज जो उस टाइम पे होता उस बिहाफ पे उन्होंने वहाँ पर वैसा किया, तो बायस्ड हम यहाँ पर नहीं बोल सकते। अब करते हैं भाई जो मेन मुद्दा है, जो आ, हर दूसरे तीसरे दिन हमें बिग बॉस के घर में देखने को मिल रहा है, वो मेन मुद्दा जो है हमारा पोटी। तो यहाँ पर पोटी पे सबसे ज़्यादा जो है सवाल उठ रहे हैं, जो आज भी उठा। लेडीज़ टॉयलेट, जो इनका जो भी बिग बॉस हाउस में जितनी भी लेडीज़ हैं या जो भी कह लो तुम, जितने भी हैं ये फीमेल टॉयलेट में जो है अब भी यहाँ पर जो पोटी का मुद्दा बहुत हाईलाइट तरीके से लिया जा रहा है और हर बार इस मुद्दे को हाईलाइट में ही लिया गया। तो यहाँ भी कहीं ना कहीं जब एलिश वहाँ पर टॉयलेट के वहाँ खड़ी थी तो वो चाहत को बोलती है कि आप मेरे आप मेरे से पहले गए थे, तो चाहत बोलती है नहीं मैं तो सबसे पहले गई थी। तो आज भी चाहत ने यही बोला कि मैं नहीं गई थी। और उधर से Karan और Rajat उसमें थोड़ा सा अपना वो दे रहे हैं, अपने अंदाजे लगा रहे हैं, भाई साहब कैसी होगी वो टट्टी जो साफ ही नहीं होके दे रही है, कैसी हो सकती है वो पोटी, बिल्कुल जमी पड़ी है, कौन से उसकी होगी, कितने दिन की होगी, तो उनके अपने ही चले पड़े हैं। तो पोटी का मुद्दा बहुत ज़्यादा रहा है और हर बार जो है यहाँ पर चाहत का नाम लिया जा रहा है। मुझे नहीं लगता कि ये चीज नेशनल टीवी पर दिखाना चाहिए। अगर बिग बॉस को लगता है कि ये गलत है, हर बार इस चीज पे ही बात क्यों हो रही है, तो बिग बॉस को तो पता ही होगा कौन किस टाइम पर गए हैं। वो चीज को ऑब्जर्व करके वहाँ पर अपने कन्फेशन रूम में बुलाओ, उसको समझाओ, उससे बात करो कि क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। ऐसे नेशनल टीवी पे आप इनका इन कंटेस्टेंट का मजाक मत उड़ाइए बिग बॉस जी। अगर आपको लगता है कि ये चीज करनी चाहिए तो आप खुद उनसे बात कीजिए और इस मुद्दे पर बात होनी चाहिए। टारगेट बहुत खतरनाक वाला था आज, बहुत ज्यादा खतरनाक वाला था। देखना यह है कि कल में होगा क्या, जैसे हाईलाइट में आपने देख ही लिया होगा, बाकी एक से एक प्रोमो आते रहेंगे, बात करते रहेंगे। चलो मिलते हैं जी नेक्स्ट में।